आमीन, आमीन, आमीन। प्रभु आप सभी को आशीष दे। आइए आज हम संदेश की तरफ संदेश की तरफ बढ़ते हैं। संदेश में आज के जो मूल वाक्य की तरफ मैं बढ़ बढ़ने के लिए लूका रचित सुसमाचार और उसका अठारहवां अध्याय मैं जो हूँ आज आपके सामने रखना चाहता हूँ। लूका रचित सुसमाचार उसका अठारहवां अध्याय और उसके पहला आयत को मैं आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ। यहाँ पे इस प्रकार लिखा गया है, फिर उसने इसके विषय में कि नित्य प्रार्थना करना और हियाव न छोड़ना चाहिए, उसने यह दृष्टांत कहा। यहाँ पे लिखा है, प्रभु यीशु मसीह कह रहे हैं, हम सब जानते हैं इस वचन को, इस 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 दृष्टांत को जानते हैं, इस अध्याय को जानते हैं। और यहाँ पे लूका रचित सुसमाचार में प्रभु यीशु मसीह चेलों को इस प्रकार समझा रहे हैं कि फिर उसने इसके विषय में कहा कि नित्य प्रार्थना करना और हियाव ना छोड़ना। जी हाँ, आज का जो जिस प्रकार आपने थीम पोस्टर्स में भी देखा है इवेंजलिस्ट के इवेंजलिस्ट करने के बारे में या इवेंजलिज्म कैसे करेंगे, यानी कम शब्दों में या आसान सरल भाषा में मैं कहूं तो आप प्रभु यीशु मसीह के सुसमाचार को कैसे जन जन तक पहुंचाए वो आप कैसे कर सकते हैं, या फिर उसका अर्थ क्या है, कैसे हम आगे बढ़ेंगे, कैसे प्रभु हमें आगे बढ़ाएगा, इन सारी चीजों के बारे में कहा जाता है। लेकिन अगर आप मुझसे पूछेंगे भैया आप इवेंजलिज्म से क्या समझते हो, या फिर भैया आप इवेंजलिज्म में सबसे मुख्य जो कड़ी होती है या फिर जो सबसे मुख्य जो है बात होती है वो कौन सी है, अगर आप मुझसे पूछोगे तो मैं यह कहूंगा भैया अगर हमें इवेंजलिज्म में आगे बढ़ना है तो सबसे महत्वपूर्ण है प्रार्थना करना। अगर आप अगर आप जैसे एक छोटा बच्चा, एक छोटे बच्चे के लिए बोलते हैं कि मेरे छोटे बच्चे हैं, दो बच्चे, सबसे मुश्किल होता है क्या है, खाना खिलाना, क्योंकि अगर खाना नहीं खाएंगे तो वो बढ़ नहीं पाएंगे, उनको आगे नहीं बढ़ेंगे। तो हम सबसे क्या करते हैं, दूध पिलाते हैं। अगर दूध दो टाइम तीन टाइम उनको पिलाते हैं, क्योंकि हम जानते हैं दूध बच्चे जो है कुछ भी उनको मिक्स करके देंगे तो वो जल्दी से पी जाएंगे, और जैसे ही दूध पियेंगे बच्चे जो है बड़े होने लगते हैं कि दूध जो है उसमें सब चीजें मिली रहती है, उनके लिए एक पौष्टिक आहार के समान होता है। उसी प्रकार से अगर एक इवेंजलिस्ट को अगर आगे बढ़ना है तो सबसे पौष्टिक आहार अगर मैं कहूं तो वो है प्रार्थना करना। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि नित्य प्रार्थना करना, हियाव ना छोड़ना। हर एक परमेश्वर के दास के अगर एक सक्सेस का अगर एक मूल अगर आधार या मूल मंत्र या एक फॉर्मूला या अगर कहें तो मैं ये कहूंगा प्रार्थना करना। एक प्रभावशाली प्रार्थना ही है एक व्यक्ति को आगे बढ़ाती है। एक प्रभावशाली प्रार्थना ही है जो उसको उसकी उन्नति में लेके जाती है। एक प्रभावशाली प्रार्थना ही है जो उसका उपकरण है, उसका टूल्स है। एक प्रभावशाली प्रार्थना है जो उसको जो है परमेश्वर के नजदीक लेके जाती है। एक प्रभावशाली प्रार्थना ही है जो उसके माध्यम से प्रभु यीशु मसीह अद्भुत चिन्ह और चमत्कार करते हैं।
एक प्रभावशाली प्रार्थना ही है जो उसको एक सच्चा आत्मिक जीवन लेने में मजबूत आगे बढ़ाती है। एक प्रभावशाली प्रार्थना ही है जो एक व्यक्ति को सच्चा विश्वासी बनाता है। मेरे प्रियो, आज हम जवानों को प्रभावशाली प्रार्थना के रूप में एक आदर्श बनना है। जी हाँ, अनेक लोग चाहते तो हैं कि मेरे हाथों से बहुत ही चिन्ह और चमत्कार हो, मेरे हाथों से जो है प्रभु यीशु मसीह अद्भुत काम करे। मैं चाहूं, मैं, मैं मेरे अंदर ये एक चाहत रहती है कि प्रभु मुझे सबसे ज्यादा इस्तेमाल करे, लेकिन प्रभु यीशु मसीह देखता है कि मैं कितना उसके लिए फलवंत रहूंगा, मैं उसके लिए कितना उपयोगी रहूंगा। वो कैसे पता चलेगा? जब मैं उसके लिए उसके साथ समय व्यतीत करूंगा। प्रार्थना का ये मतलब नहीं है कि हम सिर्फ जो है रात को रात को सोने से पहले कुछ देर हम प्रार्थना कर लिए, सुबह उठकर थोड़ी देर प्रार्थना कर लिए, अलग से कुछ देर समय पे बिताई। जी हाँ, वो सब जरूरी है, लेकिन उससे भी ऊपर अगर मेरी भाषा में अगर मैं कहूं कि भैया आप प्रार्थना से क्या समझते हैं, मैं बोलूंगा प्रार्थना एक लाइफस्टाइल है। प्रार्थना एक जीवन शैली होनी चाहिए। प्रार्थना एक लाइफस्टाइल होना चाहिए। आप किस प्रकार का कपड़ा पहनते हैं, आपका उठना बैठना कैसा है, आपका आपका भोजन करना कैसा है, आपके साथ में जो व्यक्ति चल रहा है वो जान जाता है। आपका सबसे अच्छा दोस्त, मान लीजिए आपका सबसे अच्छा दोस्त आपके साथ चल रहा है और आपको बर्थडे में एक गिफ्ट देना रहता है। वो दोस्त आपको एक सरप्राइज गिफ्ट देता है और वो सरप्राइज गिफ्ट कहीं ना कहीं क्या होता है, आपको माल, आपको पसंदीदा होता है। क्यों? वो सरप्राइज गिफ्ट आपको इसलिए पसंदीदा होता है क्योंकि आपका दोस्त जानता है आपका लाइफस्टाइल क्या है, आपका उठना बैठना जानता है, वो आपको क्या कलर पसंद है जानता है, आपका क्या फूड पसंद है वो जानता है। वो क्यों? क्योंकि आप समय बिताते हो उसके साथ और वो दोस्त आखिर में जानकर उसको आप द बेस्ट आपको देता है। इसी प्रकार से हम जब हम प्रार्थना करते हैं, हम प्रार्थना करने पर क्या होता है, हम प्रभु से और नजदीक आ जाते हैं, प्रभु के और करीब आ जाते हैं, प्रभु के दिलों को जानते हैं, प्रभु के रहस्यों को जानते हैं, प्रभु को और पसंदीदा क्या लगता है उसको और देने के लिए हम क्या करने लगते हैं, कोशिश करने लगते हैं। कितने वर्शिप लीडर्स हैं आज मुझे सुन रहे हैं, अपना हैंड्स अप कर सकते हैं, रेज कर सकते हैं। आप अपने अपने चर्चेस में वर्शिप लीड करते हैं। जी हाँ, हम सब जो है वर्शिप, मैं भी एक वर्शिप लीडर हूँ, मैं भी अपने चर्च में वर्शिप लीड करता हूँ। लेकिन जब शुरुआत में जब मैं वर्शिप लीड कर रहा था, तो जब शुरुआत के समय में मुझे काफी मुश्किल लगा कि भैया वर्शिप लीड करते समय मुझे सॉन्ग सेलेक्ट करने पड़ते हैं, कौन सा सॉन्ग्स ले, किस प्रकार का सॉन्ग्स ले, क्या क्या उसमें देख रहे ध्यान में रखिए, कौन सी ये स्केल में जाएगा, क्या वो कॉर्ड्स में रहेगा, ये एक साथ जाएगा। बहुत सारा जो है टेंशन रहता है भैया कौन से कौन से कौन से सॉन्ग्स को हम ले कैसे जो है आगे बढ़ाएंगे करके।
और उसके बाद क्या है, जब यूजुअल हो गया तो थोड़ा सा जो है मुझे इजी लगने लगा। इजी इतना भी नहीं, आज भी अगर बोले तो भैया वर्शिप लीड करना है तो थोड़ा सा जो है थोड़ा टेंशन में आ जाता हूँ, लेकिन कोई बात नहीं, प्रभु आगे बढ़ा रहा है। लेकिन जब हम आगे बढ़ते हैं, जब हम मैं आगे बढ़ रहा था, बाद बाद में मुझे यह एहसास होने लगा कि क्या मेरे गीत मैं लोगों को प्रसन्न करने के लिए कर रहा हूँ या जिसने मुझे उस प्लेटफॉर्म में खड़ा किया है उसको प्रसन्न करने के लिए कर रहा हूँ। वेरी इंपॉर्टेंट। हम गीतों को चुनते हैं, हम हम बहुत उत्साहित हो जाते हैं। हमारे सबका एक्सपीरियंस है। शुरू में तो अच्छा लगता है, शुरू में हम बहुत फोकस्ड होके हम प्रभु के लिए काम करते हैं, लेकिन जैसे ही समय बीतता जाता है हम उसमें यूज टू हो जाते हैं। हम जब आगे बढ़ने लगते हैं, कहीं ना कहीं हमारे अंदर से वो जो है कम हो जाता है, एक डर, एक कम कमी आ जाती है। उसके बाद हम हर एक चीज को यूजुअल या फिर साधारण लेने लगते हैं। उसके बाद हमें कभी-कभार अपने आप से प्रश्न करना चाहिए, बेटा आज आपने जो वर्शिप लीड किया वो लोगों को पसंद आया कि प्रभु को पसंद आया? मैं हमेशा अपनी जिंदगी में जब कभी भी स्टेज पे चढ़ता हूँ, प्रभु एक चीज में हमें मेरी प्रार्थना रहती है, प्रभु जिस प्रकार आपने हाबेल और उसके बलिदान दोनों को आपने ग्रहण किया था, प्रभु पहले मुझे और मेरे बलि, मेरे जो है स्तुति बलि को भी आप ग्रहण कर। सोचने वाली बात है। हम द बेस्ट प्रभु को देने की कोशिश करते हैं, लेकिन द बेस्ट सबसे पहले कहां से खड़ा होता है? मुझसे, मुझसे खड़ा होता है। द बेस्ट कहां से खड़ा होता है? मेरे गीतों से नहीं। जब मैं स्टेज में खड़ा होऊंगा, द बेस्ट प्रभु मुझे देखता है, प्रभु आपको देखता है। मैं चाहे जितना भी सुंदर गा लूं, मैं चाहे जितना भी प्रचार करूं, मैं चाहे जितना भी कुछ भी करूं, लेकिन जब प्रभु मुझसे प्रसन्न नहीं होगा तो मेरे गीतों से भी प्रसन्न नहीं होगा, मेरे प्रचार से भी प्रसन्न नहीं होगा। मुझे सबसे पहले अपने आप को प्रभु जिस प्रकार मुझसे प्रसन्न होता है वैसे मुझे बनाना पड़ेगा। जिस प्रकार हाबेल और उसकी बलिदान को प्रभु ने स्वीकार किया, वो कैसे होगा? कैसे आप हाबेल के समान या फिर कैसे अपने आप प्रभु को आप में प्रसन्नता दिखेगी? जब आप उसके साथ समय बिताएंगे, जब आप प्रार्थना करेंगे, जब आपका जीवन शैली एक प्रार्थना का जीवन शैली होगा, जब आप उठते बैठते सोचते हर समय आपके अंदर क्या होना चाहिए? मेरा प्रभु यीशु मसीह होना चाहिए। मैं इस प्रकार एक परमेश्वर के दास के बारे में सुन रहा था। वे इस प्रकार कहते हैं, कह रहे थे, अपनी गवाही दे रहे थे कि जब वो किसी रेस्टोरेंट में भी जाएंगे, सबसे पहले आंख बंद करेंगे और पूछेंगे, प्रभु व्हाट शुड आई ऑर्डर? मैं क्या ऑर्डर करूं आज, मैं क्या खाना खाऊं?
पहले वो प्रभु से पूछते हैं, फिर वो ऑर्डर करते हैं। कहीं उनको जाना रहता है तो अपना वार्डरोब और खोलेंगे, कपड़े चुनने रहते हैं, आँख बंद करके सबसे पहले ये पूछते, प्रभु मैं कौन सा ड्रेस पहनूं आज, मैं क्या पहनूं आज, क्या पहन, आपको क्या अच्छा लगता है? ये सब कैसे हो गया? क्या वो एक व्यक्ति की कहानी है? नहीं। अगर आप बाइबल में देखेंगे अनेक आपको उदाहरण मिलेंगे जो इस प्रकार की जीवन शैली में आगे बढ़ता है। सबसे अगर इंपॉर्टेंट मैं कहूं तो आप पौलुस की जिंदगी को देख सकते हैं। पौलुस हमेशा क्या करता है, जहाँ कहीं भी जाने से पहले प्रभु उससे बोलता है, बेटा पौलुस आज तू इफिसुस में जा, बेटा पौलुस वहाँ का काम खत्म हो गया, उठ तू आज मकदूनिया की तरफ जा, हो गया बस यहाँ पे हो गया, अब तू यहाँ से लेकर यरूशलेम की तरफ जा। क्या हर एक जगह पौलुस अपने मन से कुछ नहीं करता था, लेकिन उसको चलाने वाला एक प्रभु था। क्यों? क्योंकि अपने जीवन शैली में उसने प्रभु को ले लिया था। उसने अपने जीवन शैली में क्या किया? प्रभु को ले लिया। वो लेकिन कैसे हुआ? मैं पूछूँगा पौलुस, क्या एक दिन में आपके अंदर ये ट्रांसफॉर्मेशन आ गया क्या? क्या एक ही दिन में आपके अंदर ये बदलाव आ गया क्या? पौलुस बोलेगा नहीं भाई, पहले मैं ऐसे प्रार्थना करने वालों को नष्ट करने वाला था। मैं एक ऐसा व्यक्ति था कि इस प्रकार से प्रार्थना करने वालों को मैं घर के अंदर जाकर मैं उनको नष्ट करता था, तबाह करता था। मैं एक ऐसा व्यक्ति था कि जब मैं ऐसे लोगों की बातें भी सुनूं तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते थे, मैं उनको मारने के लिए दौड़ जाता था। लेकिन एक दिन जब मैं दमस्कस की ओर जा रहा था, मेरी मुलाकात एक प्रभु से हुई, एक प्रभु से हुई। और वो प्रभु कौन था? जी हाँ, अगर हम प्रेरितों के काम और उसके जो है नौवे आयत को अगर नौवे अध्याय को अगर हम देखेंगे, हम इस प्रकार पढ़ते हैं उसके चौथे वाक्य में, वह भूमि पर गिर पड़ा और यह शब्द सुनता रहा, हे शाऊल, हे शाऊल, तू मुझे क्यों सताता है? उसने पूछा, हे प्रभु तू कौन है? हे प्रभु तू कौन है? यही एक प्रश्न, पौलुस का यही एक प्रश्न, हे प्रभु तू कौन है? ये प्रश्न का जवाब उस शाऊल को पौलुस में बदल देता है। ये एक प्रश्न, ये एक प्रश्न, हे प्रभु तू कौन है? हे प्रभु तू कौन है? हे प्रभु, आज अगर मुझसे पूछेंगे, सेवकाई में जितने भी साल आने के बाद आज अनेकों पास्टर्स या किसी से पूछेंगे, कोई इसका पूरा जवाब नहीं दे पाएगा। लेकिन पौलुस से पूछेंगे, हे प्रभु तू कौन है? और इसी के जवाब की तलाश में उसने कितना लिखा? चौदह पत्रियों को लिखा।
हे प्रभु, तू कौन है? चौदह पत्रियों को लिखा, हे प्रभु तू कौन है? मैं जितना तुझे देखते जाऊँ, मैं जितना तुझे चाहता जाऊँ, मैं जितना तुझे जाऊँ, मैं कम है पिता, क्योंकि मैं इस संसार को तुच्छ जानता हूँ, क्योंकि मैं तुझे और पाना चाहता हूँ। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। उसके अंदर एक और बोझ उस दिन से आ गया, हे प्रभु तू कौन है? मैं कल तक, मैं अगर मैं कब तक गमालिएल के पैरों के नीचे शिक्षा पाने वाला एक साधारण व्यक्ति नहीं है पौलुस। हम सब जानते हैं पौलुस के बारे में। पौलुस एक साधारण व्यक्ति नहीं है। चौंतीस साल की उम्र में तक वो क्या था? एक पक्का, अगर हम कहूँ तो एक यहूदी था, पक्का यहूदी। गमालिएल के पैर के पास बैठकर उसने पूरे थोरा को घोल कर पी लिया था। आज हम में से कितने हैं जो बाइबल घोल कर पी लिए हैं? कोई नहीं है। हम सब कहीं ना कहीं कमजोर हैं। लेकिन उस समय के अगर भाषा में मैं कहूँ तो पौलुस एक ऐसा व्यक्ति था जिसने बाइबल को घोल कर पी दिया था। वो सब जानता था कि क्या इस बाइबल में लिखा हुआ, यानी पुराने नियम के हर एक व्यवस्था को, हर एक कानून को वो पौलुस अच्छी तरीके से जानता, हर एक नियमों को पालन करता था। ऐसे ही नहीं उसको एक बड़े पद पे दे दिया था, नहीं, ऐसे ही नहीं, लेकिन उस पद के योग्यता रखने के कारण पौलुस को वो अधिकार मिला था कि तू जाके कुछ भी कर सकता है, तू उन लोगों को तबाह कर सकता है। स्तिफनुस के मृत्यु के समय पौलुस वहाँ पे गवाह बनकर खड़ा था। कारण क्या था? कारण यही था क्योंकि उस अधिकार के पद के योग्य कौन था? पौलुस था। और ऐसे पौलुस से एक मुलाकात प्रभु यीशु मसीह करते हैं। वो जानता नहीं था, शायद सुना होगा लेकिन जानता नहीं था, और पूछता है, हे प्रभु तू कौन है? हे प्रभु तू कौन है? उस दिन से पौलुस अंधा हो जाता है। उस दिन से पौलुस अंधा हो जाता है। मैं उस अंधेपन को कहूँगा कि एक बॉन्डेज, एक स्वतंत्रता का एक कराह। ऐसे लोग जो प्रभु यीशु मसीह को और जानने की कोशिश कर रहे, एक ऐसे ट्रांसपेस में आ जाते हैं, एक ऐसे पड़ाव पे आ जाते हैं, एक ऐसे अंधेपन में आ जाते हैं। वो अंधा है, वो कहाँ पे है? वो एक सीधी नाम के रास्ते पर, एक, एक जगह पर, एक जगह पर जो यहूदा, यहूदा के नगर में सीधी नाम की जगह पर वो बैठा है, बैठा है। तभी मेरे प्रभु क्या, मेरे प्रभु का चमत्कार देखिए, पौलुस वहाँ बैठकर प्रार्थना कर रहा है, हे प्रभु तू कौन है, तू मुझे बता। पौलुस वहाँ बैठकर प्रार्थना कर रहा है, हे प्रभु तू कौन है। और उस पौलुस को छुड़ाने के लिए मेरे परमेश्वर ने एक हनन्या को तैयार करके रखा।
प्रभु यीशु मसीह ने एक हनन्या को तैयार करके रखा। हनन्या क्या कर रहा है? हनन्या प्रार्थना कर रहा है, प्रभु अपने लोगों को बचा, प्रभु अपने लोगों को बचा। और ये प्रार्थना कर रहा है, तब परमेश्वर का एक शब्द हनन्या के पास आता है। प्रभु परमेश्वर का शब्द हनन्या के पास आकर पूछता है कि हे हनन्या, तू उठ, सीधी नाम के रास्ते पर जा, वहां पे पौलुस है, वहां पे शाऊल नाम का एक व्यक्ति है जो प्रार्थना कर रहा है, तो उसको जाकर बपतिस्मा दे। पहला प्रश्न अनन्या कहते हैं, हे प्रभु, क्या तू जानता नहीं है ये कौन है, ये व्यक्ति, ये व्यक्ति कौन है करके जानता नहीं है? उस समय पर वहां पे नहीं जानता, लेकिन मैं ये बताना चाहता हूं कि एक प्रार्थना करने वाले का जवाब परमेश्वर एक प्रार्थना करने वाले के द्वारा करता है। पौलुस वहां पे प्रार्थना कर रहा है कि हे प्रभु तू कौन है। पौलुस वहां पे गिड़गिड़ा रहा है, प्रभु मेरे अंधेपन से तू मुझे बचा। पौलुस वहां पे गिड़गिड़ा रहा है, प्रभु मैं आगे तुझे और जानना चाहता हूं। और उस पौलुस के जवाब के लिए परमेश्वर एक हनन्या को तैयार कर। एक हनन्या वहां पे खड़ा है और कहता है, प्रभु ठीक है, तू कहता है मैं चाहूंगा, तू कहता है मैं चाहूंगा। और वहां पे जाता है, पौलुस को आ, वो क्या करता है, बपतिस्मा देता है और पौलुस की आंखें खुल जाती है। और उस दिन से पौलुस कहाँ निकलता है? सेवकाई करने को निकलता है। पौलुस निकलता है सेवकाई करने के लिए। मेरे प्रियो, आज पौलुस चार लाख लोगों को हो सकता है उसने जो है प्रभु के मार्ग में अपने जीवन काल में हो सकता है उसने लेके आया होगा। एक अमूमन जो है चार लाख पर लोगों को वो प्रभु के रास्ते पर लेके आया होगा। अनेक कलीसियाओं को उसने स्थापना की होगा, अनेक लोगों को उसने प्रभु के लिए तैयार किया होगा। पौलुस, वो पौलुस आज जब स्वर्ग में प्रभु यीशु मसीह एक समय आएगा कि मुकुट देने का समय आएगा, मुकुट देने का, वो जीवन का मुकुट, वो सोने का मुकुट, उसके इनाम का समय आएगा। पौलुस वहां आगे खड़ा होगा और परमेश्वर उस पौलुस के सर पर वो मुकुट रखने से पहले प्रभु यीशु मसीह बोलेंगे, पौलुस तू एक मिनट खड़े रह, ये पौलुस से पहले मैं एक हनन्या से मिलना चाहता हूं। इस पौलुस को इनाम देने से पहले मैं एक हनन्या को मिलना चाहता हूं। ये हनन्या के कारण ही आज ये पौलुस खड़ा हुआ, आज ये पौलुस खड़ा हुआ। पौलुस चार लाख लोगों को अगर इनाम दे, चार लाख लोगों को प्रभु के सामने लेके आया है, तो आज उस हनन्या के कारण चार लाख एक लोग का प्रतिफल पाने वाला है वो हनन्या। हालेलुया, हालेलुया। अगर पौलुस चार लाख लोगों का अगर वो पाता है, इनाम पाता है, तो हनन्या चार लाख एक, एक लोग का जो है वो इनाम पाएगा, क्योंकि उसने पौलुस को तैयार किया। आज मैं ऐसे हनन्या लोगों को इस ग्रुप में उठने के लिए मैं प्रार्थना करता हूं कि जो अनेक पौलुस लोगों को खड़ा करे।
अनेक पौलुस लोगों को, अनेक शाऊल से पौलुस में कन्वर्ट बदलने वाले एक ऐसे जो है हनन्या लोगों को आज मैं देखना चाहता हूँ। आज भारत देश माँगता है, आज माँगता है, आज माँगता है, आज माँगता है। आज शायद पौलुस अगर वहाँ पे डगमगा रहा होता, यरूशलेम में अगर पौलुस जा रहा है, हम जानते हैं पौलुस की जीवनी को, पौलुस की जीवनी को हम जानते हैं। पौलुस एक तीन साल के गैप के बाद वो कहाँ जाता है? यरूशलेम की तरफ जाता है। यरूशलेम की तरफ वो जाता है, उसके प्रेरित वहाँ पे उसको अंगीकार नहीं करते हैं। वहाँ पे जो प्रेरित है वो उसको एक साथ गले नहीं लगाते हैं। पतरस है वहाँ पे, यूहन्ना है वहाँ पे, बड़े-बड़े लोग हैं वहाँ पे, प्रभु यीशु के मसीह के साथ समय बिताकर और सेवकाई को प्राप्त करने वाले ऐसे अनेक अभिषिक्त गण का एक समूह है। कहाँ पे? यरूशलेम पे। लेकिन ये जब परिवर्तन के बाद, जब शाऊल या पौलुस बनने के बाद जब यरूशलेम की तरफ जा रहा है, यरूशलेम की तरफ जा रहा है, वहाँ पे रिपोर्ट देने के लिए, बताने के लिए कि भैया ये सब सेवकाई मैंने की है, लेकिन उसको वहाँ पे एक्सेप्ट करने के लिए कोई नहीं था। उसको वहाँ पे एक्सेप्ट करने के लिए कोई नहीं था। लेकिन अगर नौवें अध्याय प्रेरितों के काम उसके नौ के अध्याय के 27, 27 में करेंगे, परंतु बरनबास ने उसे अपने साथ प्रेरितों के पास ले जाकर उसको बताया कि उसने किस रीति से मार्ग में प्रभु को देखा। पौलुस को आगे बढ़ने के लिए हनन्या के साथ एक बरनबास की भी जरूरत थी। There is no lone rangers in this world. कोई अगर ऐसा कहता है कि हाँ मैं अकेले सेवकाई कर लूँगा, मुझे किसी की जरूरत नहीं है, मैं अकेले ही सब कुछ देख लूँगा, मुझे किसी की सहायता नहीं है, मैं अकेले ही सेवकाई कर लूँगा, मुझे किसी की, नो मेरे प्रियो, एक पौलुस को खड़ा करने के लिए हनन्या की जरूरत थी, एक पौलुस को आगे बढ़ने के लिए बरनबास की जरूरत थी, एक पौलुस को आगे बढ़ने के लिए हाँ सीलास की जरूरत थी, एक पौलुस को और आगे धैर्य और हिम्मत रखने के लिए एफिसोस जन की जरूरत थी, एक पौलुस को उत्साहित रखने के लिए तीतुस और तीमुथियुस की जरूरत थी। मेरे प्रियो, पौलुस अकेला नहीं था। मेरे प्रियो, आप भी अकेले नहीं हैं। ये, ये यूथ मीटिंग में भी आप लोग कोई अकेले नहीं हैं। लेट्स हैव दैट फेलोशिप, क्योंकि यही एक गुट है, यही एक लोग है। जब हम प्रार्थना में एक होते हैं तब प्रभु हमारे ऊपर वो अभिषेक उमड़ाता है। हालेलुया, हालेलुया। यहाँ पे हम देखते हैं कि यरूशलेम में परमेश्वर किसको भेजता है? बरनबास को भेजता है। तो इसी प्रकार से जब हम देखते हैं एक प्रार्थना का जीवन, हम देखते हैं पौलुस के अंदर भी आता है, पौलुस प्रार्थना में आगे बढ़ता है। पौलुस को ये धैर्य, ये हिम्मत आ जाती है कि हाँ, अब तक की प्रार्थना एक के अनुसार नहीं, लेकिन उससे भी बढ़कर एक प्रार्थना की शैली में मुझे आगे बढ़ना है। इसीलिए तो थिस्सलुनीकियों की पत्री, थिस्सलुनीकियों के पत्री में पौलुस जो है इस प्रकार कहता है कि निरंतर प्रार्थना करो, निरंतर प्रार्थना करो। कैसे कहता है? निरंतर प्रार्थना। ये एक कमांडमेंट के अनुसार जो है, कमांडमेंट यानी एक आज्ञा के अनुसार, आज्ञा के अनुसार प्रभु कह, अ, पौलुस वहां पे कहता है निरंतर प्रार्थना। अब आप मुझसे पूछोगे भैया निरंतर प्रार्थना, क्या हमें, क्या, क्या हमें अपना काम नहीं करना है? क्या हमें, अ, बहनें हैं तो क्या हमें पढ़ाई नहीं करनी है? क्या हमें, अ, और दूसरे कामकाज नहीं करने हैं क्या? निरंतर, विदाउट सीजिंग। इंग्लिश में क्या लिखा है? विदाउट सीजिंग। सीजिंग का मतलब क्या होता है? एक, एक पूर्ण विराम, एक, एक वहां पे एक छोटा सा एक कॉमा, लेकिन विदाउट सीजिंग, बिना कॉमा लगाए हुए। अगर आप देखते होंगे, आप ब-, किताबें पढ़ते हैं तो हम देखते हैं वहां पे कॉमा लगता है, फुल स्टॉप लगता है, हर एक चीज लगता है। कॉमा यानी कुछ एक पॉज देना है वहां पे, उसके बाद अगला। लेकिन प्रार्थना के विषय में पौलुस क्या कहता है? विदाउट सीजिंग, बिना रुके प्रार्थना। इसका अर्थ यह है, पौलुस कहता है कि बेटा, मैं, मेरी प्रार्थना जिस प्रकार मैं करता हूं, मेरा जीवन शैली ही एक प्रार्थना बन गया है। अगर मैं यात्रा कर रहा हूं तो मैं प्रार्थना कर रहा हूं। अगर मैं, मैं, अगर मैं, मुझे कारागृह में डाल दिया जाए तो भी मैं प्रार्थना कर रहा हूं। अगर मैं सीलास के साथ, अगर मुझे हथकड़ियों में भी बांध दिया जाए, मैं वहां पे भी प्रार्थना कर रहा हूं। पौलुस कहेगा मेरे जीवन के आखिरी सांस तक मैं प्रार्थना कर रहा हूं। और उस प्रार्थना का नतीजा है चौदह पत्रियां, अनेक सुस-, अनेक जो है, अनेक कलीसियाएं और अनेक लोगों को विश्वास में आगे बढ़ाना, अनेक लोगों के लिए एक मार्गदर्शक और आदर्श बनना। मेरे प्रियो, आज हमें आदर्श लोगों की जरूरत है, आदर्श प्रार्थना वीरों की जरूरत है। मैं देख रहा हूं आदर्श प्रार्थना वीर आज इस मंडली में खड़े होने के लिए मैं प्रार्थना कर रहा हूं। आइए अब यहाँ पे वापस हम लूका रचित सुसमाचार में आते हैं। यहाँ पे लिखते हैं प्रभु यीशु मसीह नित्य प्रार्थना करने, प्रभु यीशु मसीह भी कहते हैं नित्य प्रार्थना कर रही, नित्य प्रार्थना करना, नित्य क्या है इसका अर्थ? नित्य, व्हेनेवर, हमेशा, कभी कभार नहीं, कुछ देर के लिए नहीं, लेकिन कुछ कड़ी के लिए नहीं, कुछ सेलिब्रेशन के टाइम पे नहीं, कुछ पर्वों के समय पर नहीं, गुड फ्राइडे, ईस्टर और क्रिसमस, न्यू ईयर में नहीं, लेकिन निरंतर नित्य प्रार्थना करने के लिए प्रभु यीशु मसीह कह रहे हैं। यहाँ पे हम, हम देखते हैं प्रभु यीशु मसीह क्यों ऐसा कह रहे हैं।
आइए उसके लिए लूका रचित सुसमाचार उसका ग्यारहवां अध्याय अगर हम देखेंगे, Luke chapter 11, Luke chapter 11, वहाँ पे हम देखते हैं कि वह किसी जगह प्रार्थना कर रहा था। जब वह प्रार्थना कर चुका तो उसके चेलों में से एक जन उससे कहा, हे प्रभु, जैसा यूहन्ना अपने चेलों को प्रार्थना करना सिखाया वैसा हमें भी तू सिखा। यानी प्रभु यीशु मसीह के साथ चलने वाले प्रेर जितने जो चेले थे, जितने लोग थे, उन्होंने प्रभु यीशु मसीह में सबसे जो खास बात देखी, सबसे खास बात प्रभु यीशु मसीह ने उन्होंने क्या पाया? अद्भुत चिन्ह और चमत्कार करना नहीं, प्रार्थना करना। क्योंकि वे जानते थे अगर प्रभु यीशु मसीह ये सब काम कर रहे हैं तो उसके पीछे का अर्थ यह है कि हम लोग जब सोते हैं तो प्रभु यीशु मसीह पहाड़ पर चढ़कर प्रार्थना करते। हम लोग जब आराम करते हैं तो प्रभु यीशु मसीह जो है किसी अकेले स्थान पर जाकर, जंगलों में जाकर प्रार्थना करते हैं। अगर हम लोग जब है कुछ और काम में रहते हैं, प्रभु यीशु मसीह हमें छोड़कर प्रार्थना करते रहते हैं, प्रार्थना करते रहते हैं। और इसी कारण से प्रभु यीशु मसीह से ये चेले जो है जाके पूछते, प्रभु तू हमें रोगियों को चंगा करना नहीं, तू हमें जो है कोड़ों को चंगा करना नहीं, तू हमें मरे हुओं को में से जिलाना नहीं, लेकिन हे प्रभु हमें प्रार्थना करना सिखा। क्या आज हम प्रभु से बोल सकते हैं, हे प्रभु हमें गीत गाना नहीं, हमें जो है प्रचार करना नहीं, हमें प्रार्थना करना तू हमें सिखा, प्रार्थना करना तू हमें सिखा। एक विश्वासी का मूलभूत एक फाउंडेशन अगर हम कहें तो प्रार्थना का जीवन है एक विश्वासी का एक फाउंडेशन, एक फाउंडेशन। और इसीलिए प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि मेरे प्रियो, तुम्हें नित्य प्रार्थना करनी, तुम्हें हमेशा प्रार्थना करनी है। एक परमेश्वर के दास के बारे में मैं इस प्रकार कहना चाहता हूँ, ब्रदर डीजीएस दिनकरन, आप लोग सब उस परमेश्वर के दास के बारे में आप सुन चुके होंगे। हो सकता है जो मैं गवाही बताने वाला हूँ शायद वो भी आप सुन चुके होंगे, रिपीटेशन हो रहा है तो माफी चाहता हूँ, लेकिन एक और बार भले ही सुन लीजिए। एक बार ब्रदर डीजीएस दिनकरन जी के हम जानते हैं कि बहुत सारे प्रेयर टावर्स हैं, प्रेयर सेल्स रहते हैं उनके, और कोई भी कभी भी जाकर अपनी प्रार्थना के विषयों को जो है उनके सामने जाकर रख सकता है। वहां पे प्रेयर टीम बैठी रहती है और वो वहां पे लोगों के लिए प्रार्थना करती है। उसी वक्त क्या हुआ, एक व्यक्ति काफी दूर देश से, काफी दूसरे राज्य से, काफी दूसरे जगह से उस प्रेयर टावर में अपने, अपने एक विषय के लिए, अपने एक छुटकारे के लिए प्रार्थना करने के लिए वहां पहुंचता है। और वहां पहुंचने के बाद उसने क्या किया, कुछ देर वहां पे प्रार्थना किया, लोग उसके लिए प्रार्थना किए। उसके बाद उसने एक रिक्वेस्ट किया कि मुझे ब्रदर डीजीएस दिनकरन जी से मिलना है।
अगर मुझ कोशिश करे तो मुझे एक ब्रदर डीजीएस दिनकरन जी से मिलना ही है। तो उन्होंने कहा कि ब्रदर तो डीजीएस दिनकरन किसी से बिना अपॉइंटमेंट नहीं मिलते हैं, क्या आपके पास अपॉइंटमेंट है? अगर आप अपॉइंटमेंट है, क्योंकि काफी लोग उनसे मिलना चाहते हैं, काफी लोग हैं जो लाइन में रहते हैं और उनसे मिलने के लिए, प्रार्थना करने के लिए रहते हैं, क्या आपके पास वो है? तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं काफी दूर से आया हूँ, मेरे पास कोई रास्ता नहीं है, मेरे पास कुछ भी नहीं है, लेकिन मैं जानता हूँ कि वो मेरे लिए अगर एक बार प्रार्थना करेंगे तो मेरा छुटकारा जरूर होगा करके। विश्वास के साथ वो वहां पे पहुंचे, वहां पे आगे बढ़ते हैं। लेकिन वहां के रिसेप्शन से कहा कि कोई चारा नहीं, कुछ भी नहीं, नहीं हो पाएगा। हो सकता है कि आप शायद उनके घर में शायद देख लें, लेकिन वहां पे भी मुश्किल ही है, वहां पे जाने की भी जरूरत नहीं है, वहां पे जाने के लिए भी हम आपको नहीं बोलेंगे। लेकिन फिर भी ये भाई हिम्मत करते हैं और कहाँ जाते हैं? उनके घर में जाते हैं। तभी जो है सिक्योरिटी गार्ड वहां पे खड़ा और बोलता है कि नहीं, किसी को अंदर आने की अनुमति नहीं है, नहीं आ सकते हैं, क्योंकि वहां पे ब्रदर जो है रेस्ट कर रहे हैं, ना हम किसी को विदाउट परमिशन जाने की अनुमति नहीं देंगे। तभी अंदर से एक फोन कॉल सिक्योरिटी गार्ड के पास आता है और वहां से बोलते हैं कि बेटा, जो व्यक्ति वहां पे खड़ा है उसको अंदर आने दो। और वो व्यक्ति अंदर जाता है। तभी वहां पे जो, जो, जो सर्वेंट है वो उनको अंदर जाते हैं, उनको बैठाते हैं। तभी वो उनके ऊपर के स्टेप से नीचे उतरते हुए ब्रदर डीजीएस दिनकरन जी आते हैं। ब्रदर डीजीएस दिनकरन जी उस व्यक्ति से मिलने के लिए वो स्टेप से नीचे ऐसे ऐसे उतर कर आ रहे हैं। और जैसे ही वो स्टेप से नीचे उतर रहे हैं, एक हवा का झोंका, वहां पे हम सब जानते हैं तमिलियंस हो गए या फिर दूसरे घर में क्या पहनते हैं, लुंगी पहनते हैं, और घर में ऐसी वो भी एक घर की, घर की पोशाक में थे। एक हवा का झोंका आया और वो, वो जो है लुंगी थोड़ा सा जो है ऊपर की तरफ उठा और वहां की उनकी घुटने की तरफ लोग ने देखा। उनका घुटना जिस प्रकार एक हाथी का चमड़ा होता है, उस प्रकार उनका घुटना सख्त और जो है बहुत ही एक हार्ड हो गया। कारण क्या है? अनेकों घंटे घुटने पर बैठकर वो प्रार्थना करते हैं, प्रार्थना करते हैं। इस कारण से क्या हुआ? इस कारण से हम देखते हैं वो कितने सारे लोगों को प्रभु यीशु मसीह की तरफ खींच कर लेकर आए। प्रचार से ही नहीं, प्रार्थना से। उस दिन उस व्यक्ति के लिए प्रार्थना हुई और हम जानते हैं उस व्यक्ति का एक डिलीवरेंस उसी घर में हुआ, उसी घर में हुआ, उसी घर में हुआ। प्रार्थना करिए। एक इवेंजलिस्ट को अगर आगे बढ़ना है तो सबसे इंपॉर्टेंट है, जिस प्रकार प्रभु यीशु मसीह कहते हैं, प्रार्थना करना, प्रार्थना करना। प्रार्थना हमें प्रभु यीशु मसीह को जानने में मदद करता है। प्रार्थना हमें प्रभु यीशु मसीह की तरफ जो है लेकर जाता है। यहाँ पे हम देखते हैं प्रार्थना करना और हियाव ना छोड़ना, दोनों को साथ में रखना है। प्रार्थना करना और हियाव ना छोड़ना।
Don't lose in your heart. अपने हृदय को आप मत छोड़िए। आपके जीवन में अनेक मुश्किलें आएँगे, आप प्रचार कर रहे होंगे, शायद हो सकता है कि उस दिन एक भी व्यक्ति शायद विश्वास में नहीं आया होगा। आप हो सकता है उस दिन प्रचार करते वक्त it might be utter failure, कुछ भी नहीं होगा। हो सकता है एक भी व्यक्ति का एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स आपकी तरफ नहीं आया होगा। हो सकता है आप गीत गा रहे होंगे लेकिन एक भी व्यक्ति आपके गीत पर गी-, कोई आपके साथ नहीं आ रहा होगा। कोई बात नहीं, प्रभु इसीलिए बोला है प्रार्थना करो, हियाव न छोड़ो। कुछ लोग एक बार कोशिश करते हैं लेकिन हार मान जाते हैं। मेरे प्रियो, पौलुस ने अनेक साल तक उसने हार नहीं मानी। उसके जिंदगी में अनेक मुश्किलें आई, अपनों ने उसको तरने का, उसको जो है पीछे हटा दिया, या यरूशलेम के प्रेरितों ने उसको स्वीकार नहीं किया। लेकिन पौलुस फिर भी कहता है, मैं उसको जानता हूँ जिसने मुझे बुलाया है, मैं उसको जानता हूँ जिसने मुझे ये प्रेरित का पद दिया है। मैं लोगों के लिए नहीं, लेकिन जिसने मुझे बुलाया है मैं उसके लिए प्रेरित बनकर खड़ा हूँ। हालेलुया, हालेलुया। प्रेरित एक आसान शब्द नहीं है, एक आसान पद नहीं है। प्रेरित यानी आपको देखकर दूसरे लोग प्रेरित होते हैं, आप लोगों के लिए एक आदर्श बनते हैं। इसलिए आज हम जो है पौलुस का जब एग्जाम्पल देते हैं, हम एकदम करेक्ट होकर कह सकते हैं कि पौलुस एक परफेक्ट था, एक परफेक्ट था, क्योंकि एक आदर्श वो बना, एक आदर्श। इसलिए तो पौलुस जो है तीमुथियुस की लिखी पत्री में तीमुथियुस से कहता है कि तुम दूसरों के लिए क्या बनो, एक आदर्श बनो। तुम दूसरों के लिए आदर्श बनो। हम जब एक व्यक्ति प्रार्थना करता है, आसान नहीं है प्रार्थना में कुछ देर बिताना। अगर आप पूछोगे भैया गीत गाना, प्रचार करना वो सब ठीक है, लेकिन अगर आवाज चली जाएगी आप गीत नहीं गा सकते। अगर आप कमजोर हो गए आप प्रचार भी नहीं कर सकते। आपके आँखें कमजोर हो गई तो आप वचन नहीं पढ़ सकते। लेकिन ये सारे करने के बावजूद भी एक व्यक्ति, एक विश्वासी अगर कर सकता है तो वो है प्रार्थना कर सकता। अगर उसकी आवाज भी चली गई तो भी वो प्रार्थना कर सकता है। देख भी नहीं सकता, वचन भी नहीं पढ़ सकता, कोई बात नहीं, प्रार्थना कर सकता है। कमजोर पड़ गया, अगर उसकी रोग की शैया में भी वो पड़ा है, प्रार्थना कर सकता है। एक विश्वासी का एक अगर एक मजबूत हथियार है तो प्रार्थना करना। एक विश्वासी से अगर कोई अगर कुछ छीन नहीं सकता, शत्रु भी नहीं छीन सकता, शैतान भी नहीं छीन सकता, तो वो क्या है? प्रार्थना करना। Hallelujah, hallelujah. प्रार्थना वो विश्वासी खुद से गिराता है। प्रार्थना वो विश्वासी खुद से गिराता है। कैसे? जी हाँ, खुद से गिराता है। उसके लिए क्या करना है? उस विश्वासी को मेहनत करनी है, एक, एक रूटीन बनाना है, एक हैबिट बनाना बहुत मुश्किल है। मेरे छोटे बच्चे हैं, हम उसको जो है आज जब वो सुबह सो के उठता है, हम बोलते बेटा जाके ब्रश करो, वो नहीं बोलेगा, फिर भी हम बोलते जाओ ब्रश करो। लेकिन आज क्या आप लोगों से कोई जाके बोलता है कि बेटा जाके ब्रश करो? नहीं। सो के उठने के बाद ऑटोमेटिकली हम बाथरूम जाते हैं, ब्रश करते हैं। क्यों? क्योंकि ब्रश करना एक हैबिट बन गया है। शुरू से करने करते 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 क्या हो गया, एक हैबिट, एक रूटीन, एक रूटीन बन गया है। आज मेरे प्रियो, प्रार्थना एक लाइफस्टाइल, एक रूटीन के समान हमें बनाना है, कोशिश हमें करनी है। प्रभु मदद डेफिनेटली करेंगे, प्रभु मदद डेफिनेटली करेंगे, लेकिन एक रूटीन, एक हिम्मत, एक शुरुआत हमें करना है, एक शुरुआत हमें ही करना है। कैसे करेंगे, कैसे करेंगे? मैं आपको कुछ समझाना चाहता हूं यहाँ पे कैसे। प्रार्थना हमेशा जो है, जब भी एक विश्वासी प्रार्थना करता है, यहाँ से उठता, उसकी प्रार्थना जब प्रार्थना करने के लिए बैठता है, उस व्यक्ति के आत्मिक रेल्म में, मैं थोड़ा एक थोड़ा डीपर, क्या मैं जा सकता हूँ? थोड़ा सा एक डीपर चाहता हूं ताकि आप लोग को समझने पाए कि हमारी प्रार्थना का जवाब कभी कभार क्यों नहीं मिलता है, क्या कारण है कि हमारी प्रार्थना कमजोर हो जाती है, क्यों हमारी प्रार्थना में एक आत्मिक अनुभव होना बहुत जरूरी है। एक बार हमारे पास्टर अंकल, हमारे आप सब जानते होंगे doctor M A Varghese uncle, तो पास्टर अंकल एक बार इस प्रकार की एक गवाही बता रहे थे। एक विच, इंग्लिश में विच कहते हैं, हिंदी में जो, जो, जो जादू टोना इन लोग सब करते हैं, ऐसे प्रकार की एक स्त्री थी। जब वो प्रभु यीशु मसीह को जान गई और उसका जो है हृदय परिवर्तन हुआ और वो प्रभु यीशु मसीह को जानकर वो आगे आई, तो उसने एक बहुत एक इंटरव्यू, एक, एक इंटरव्यू लेने वाला उससे पूछा कि आप जब अपने पुराने शैली में पुरानी चीजों को कर रहे थे तो आप लोग क्या करते थे, क्या करते थे लोगों को? तो वो बोली कि देखो, एक व्यक्ति का सबसे इंपॉर्टेंट अगर चीज है तो वो प्रार्थना करना। अगर हम इसको हराना है, वो, वो कह रही है, वो कह रही है जो पहले जादू टोना कहती है, वो स्त्री कह रही है, वो कहती है कि अगर इस व्यक्ति को हराना है तो सबसे पहले इसकी प्रार्थना जीवन को नष्ट करो, या इसको प्रार्थना करने बैठने ही ना, या इसको प्रार्थना में सबसे क्या कर दो, पूरी रीति से प्रार्थना इसका नष्ट कर दो। इसीलिए तो क्या होता है, जब कभी भी हम प्रार्थना करने बैठते हैं तो सबसे ज्यादा उबासियां आती हैं, isn't it? <laughs> YouTube में वीडियो देखते समय नहीं आता, फेसबुक में चैट करते वक्त नहीं आता है, लोगों के सामने फ्रेंड्स के साथ जितना भी आप जो है सैर सपाटा कर लो, हमारे हम, हम हमारे पास उबासियां नहीं आती हैं, हम यौन नहीं करते हैं। लेकिन सबसे ज्यादा उबासी तब आता है जब हम प्रार्थना करने बैठते हैं।
सबसे ज्यादा फोन कॉल्स देखना तभी आएगा जब आप तुम प्रार्थना करने का डिसीजन लेते हो। जब हम प्रार्थना बोलोगे प्रभु अब मैं एक घंटा पूरा मैं आपके पास प्रार्थना करने के लिए बैठूंगा, देखना सबसे ज्यादा फोन कॉल उस एक घंटे में आएगा। जब आप निर्णय लेते हो तभी आएगा। ये कैसे होता है? आत्मिक रेल में है। कोई चाहता है जो आपको प्रार्थना करने बैठने नहीं देना है। जब आप प्रार्थना करने के लिए बैठते हो, आपके दिमाग में ऑटोमेटिकली बिरयानी, रसगुल्ला, पता नहीं जो जो आपको मन पसंदीदा जो भी फूड है वो पता नहीं आपके अंदर आ जाता है। आओ काश आज ये मिल जाता। अचानक से बारिश होने लगती है और आप बोलते हो काश पकौड़े मिल जाते, गर्मा गर्म चाय मिल जाती, मजा आ जाता। कहां पे आप कर क्या रहे हो? प्रार्थना करने के लिए बैठे हो, लेकिन माहौल बदल गया। कारण क्या है? कोई चाहता है आपको प्रार्थना करना नहीं बैठना। सबसे पहले एक छोटा सा टिप्स आपको बताता हूं। आप प्रार्थना करने के लिए अगर आपने एकांत में कुछ समय निर्धारित किया है, सबसे पहले आप अपना मोबाइल फोन स्विच ऑफ कर दो या फिर कुछ देर के लिए उस रूम में बंद कर दो अपने आप को। Lock yourself in your in that room. और जो है अगर आपके दिमाग में तभी फोन आपको याद आता, अरे मैंने अपने दोस्त को तो बुलाया नहीं, वो मेरा वेट कर रहा होगा, आप उसको एक डायरी में लिखो, दोस्त को फोन अलग, फोन करना मत, एक डायरी में लिख लेना। अगर आपको तभी याद आता है अरे मैंने अपना इंपॉर्टेंट वर्क नहीं किया है, कोई बात नहीं, आप डायरी में लिख लो इंपॉर्टेंट वर्क, लेकिन करना मत प्रार्थना के बाद। जो जो याद आता है लिखते जाना। उसके बाद देखना कुछ देर के बाद आपको कुछ याद नहीं आएगा, क्योंकि जो जो याद आता है आपने उसको ऑलरेडी लिख लिया है। और अब आप क्या करने वाले हो? कुछ देर प्रार्थना में। बेनी हिन का एक मैसेज या इस प्रकार वो कहते हैं, प्रार्थना में एंगेज होने के लिए उनको कम से कम एक घंटा लगता है। हर एक व्यक्ति को प्रार्थना में एंगेज होने सिर्फ के लिए एक घंटा लगता है। उसके बाद वो प्रार्थना शुरू करते हैं। प्रार्थना में एंगेज होने के लिए वो क्या करते हैं? म्यूजिक, गाना, वर्शिप, कुछ देर अपने आप को उस प्रेजेंस को लेने के लिए, लेने के लिए क्या करते हैं? वो करते हैं, समय बिताते हैं। प्रार्थना में एंगेज होने के लिए वो समय बिताते हैं। एक घंटा वो करते हैं। He said, ये एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा है, एक से डेढ़ घंटा उनको प्रार्थना का वो एम्बियंस या फिर प्रार्थना के उस शैली में आने में, ढलने में उनको लगता है। उसके बाद वो प्रार्थना। उस महान दास को इतना अगर व्यक्त परिश्रम करना होता है तो हम जैसे विश्वासियों को कितना और अधिक करना होता है, ये मैं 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 सोच रहा था। इस प्रकार जो है अनेक ऐसे एग्जाम्पल्स मैं दे सकता हूँ। तो वो चुड़ैल इस प्रकार, या फिर माफ कीजिएगा वो जो है लेडी इस प्रकार कहती थी कि हम क्या करते हैं, इन लोगों के प्रार्थनाओं को तोड़ने के लिए हम कोशिश करते हैं। उसने क्या किया कि जब भी इनकी प्रार्थना करने बैठते हैं, ऐसी ऐसी चीजें इनके दिमाग में हम डाल देते हैं, तो वो क्या करते हैं, प्रार्थना से वो उठ जाते हैं।
और उनके ऊपर एक ऐसी सीलिंग डाल देते हैं, जिस प्रकार एक ग्लास सीलिंग होता है ना, एक ग्लास सीलिंग, एक ग्लास सीलिंग उनके ऊपर रहता है जो वो देख नहीं सकते हैं। इस कारण से जितना भी वो प्रार्थना करते हैं वो जो डार्क सीलिंग है उससे ऊपर क्रॉस नहीं कर पाता है। तो क्या करते हैं, क्या करना चाहिए? तभी वो स्त्री ने बताया, लेकिन कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनकी प्रार्थना में क्या रहता है, वो ग्लास सीलिंग, वो ग्लास सीलिंग क्या होता है, कमजोर जाता है, टूट जाता है। वो कैसे लोग हैं? जो अन्य भाषा में प्रार्थना करते, आत्मा में प्रार्थना करते हैं। आत्मा में प्रार्थना करने वाले जो अन्य भाषा में प्रार्थना करते हैं, उनके ऊपर देख, वो उनके ऊपर वो ग्लास सीलिंग का इफेक्ट काम नहीं करता। इस कारण से एक, एक आग जब वो प्रार्थना करते हैं वो उस ग्लास सीलिंग को तोड़कर जो है ऊपर जाती है। इसलिए वो स्त्री कह रही थी कि ऐसे लोगों के ऊपर जो है हम कुछ भी इफेक्ट नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि वो आत्मा में प्रार्थना कर रहे हैं। क्योंकि वो आत्मा में। एक और वचन मैं आपको इसी के संदर्भ में पढ़ लेना चाहता हूं, इफिसियों की पत्री। इफिसियों की पत्री में अगर आप आएंगे, आत्मिक हथियारों के बारे में जब पौलुस कहता है और उसको कहने के बाद उसके एटीन्थ वर्स में ध्यान से सुनिएगा, Ephesians chapter number six verse eighteen, अठारह में इसमें लिखा है, हर समय हर प्रकार से आत्मा में प्रार्थना, हर, हर समय हर प्रकार से आत्मा में प्रार्थना। पौलुस पहले बोलता है, बेटा तुम सारे हथियार बांध लो, उद्धार का टोप पहन लो, धार्मिकता का झिलम पहन लो, मेल का सुसमाचार लगा लो, सत्य का सत्य, सत्य, सत्य का जो है कवच पहन लो, हर एक चीज लगा लो, हर एक चीज लगा लो। लेकिन अठारहवें आयत में पौलुस कहता है ये सब लगा के ठीक है, अच्छी बात है, हमें लगाना है, लेकिन अठारहवें आयत में कहता है कि हर समय लगाने भर से काम नहीं होता, उद्धार का टोप पहनने भर से काम नहीं होता, जूते पहनने भर से काम नहीं होता, आत्मा की तलवार पकड़कर काम नहीं होता। हमें जो है हर समय हर प्रकार से आत्मा में प्रार्थना करना है। आत्मा में क्या करना है? प्रार्थना करना। आत्मा में प्रार्थना करना है। आप कमजोर होंगे, हो सकता है आप आगे बढ़ नहीं पा रहे, आप मुश्किल में होंगे, आप, आप बहुत समय पर ऐसा होगा आपके सामने उलझने आ गई हैं, मुश्किलें आ गई हैं, आप आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं, आप टूटे हुए हो सकते हैं। हो सकता है आपका अपना आपको छोड़कर चला गया होगा और उसका दर्द आप सह नहीं पा रहे होंगे। हो सकता है आप एक एग्जाम लिखे होंगे, उस एग्जाम में आप पास नहीं हो पा रहे थे, कंटिन्यूस आप फेल हो रहे थे, आप उसका बोझ सह नहीं पा रहे हैं और आप सोच रहे हो मैं कैसे प्रार्थना करूं भैया, मैं तो इतने प्रॉब्लम से जा रहा हूं। तभी रोमियो की पत्री उसका आठा, आठवां अध्याय और इस प्रकार कहता है, उसके 26 में, 8:26 में कहता है, रोमन्स 8:26 में, रोमियो की पत्री 8 का 26 में इस प्रकार कहता है, आत्मा भी हमारी दुर्बलता में सहायता करती है। तुम दुर्बल हो, यस, तुम कमजोर हो, तुम, तुम नहीं जानते तुम प्रार्थना कैसे करते हो, क्योंकि हम नहीं जानते कि प्रार्थना किस रीति से करना चाहिए, परंतु आत्मा आप ही ऐसी आहें भर भर कर जो बयां से बाहर है हमारे लिए विनती करता है। हम नहीं जानते प्रार्थना कैसे करें। हो सकता है आपका एक दुश्मन होगा, हो सकता है ऐसा व्यक्ति जिसने आपको बहुत चोट पहुंचाया होगा, और वो व्यक्ति आज मुश्किल में है और आपके पास एक प्रार्थना का रिक्वेस्ट आया है और आप उस व्यक्ति के बारे में जानते हैं और आप सोच रहे हो कि भैया मैं कैसे उस व्यक्ति के लिए प्रार्थना करूं, वो व्यक्ति तो ऐसा है। आत्मा भी हमारी दुर्बलता में प्रार्थना करता है। आत्मा में प्रार्थना, आत्मा में प्रार्थना करना, आत्मा में प्रार्थना करना। आज मैंने आपको प्रार्थना में के बारे में अनेक चीजों को बताया। प्रार्थना हमें परमेश्वर से नजदीक लेकर जाता है। प्रार्थना हमें परमेश्वर को जानने में मदद करता है। हमने पौलुस की जिंदगी से देखा। और प्रार्थना हमें, मैंने आखिरी में यह बताया कि आत्मा में प्रार्थना करना आपके स्पिरिचुअल रेल्म को ओपन करता है, स्पिरिचुअल रेल्म को ओपन करता है। इसलिए हम बार-बार कहते हैं अन्य भाषा में प्रार्थना करने के लिए, अन्य भाषा में प्रार्थना करने के लिए। प्रार्थना हमें आगे बढ़ाता है। प्रार्थना आपको आपके डेस्टिनेशन तक पहुंचने में मदद करता है। मैं जानता हूं समय मेरा बस कुछ ही समय रह गए हैं, मैं कुछ देर आखिरी में प्रार्थना भी कर कर मैं यहाँ पे अपने संदेश को विराम देना चाहता हूँ। एक और चीज बताकर मैं आपके लिए प्रार्थना करना चाहता हूँ। एक, एक, एक परमेश्वर के दास की एक छोटी सी गवाही है, उसको बताकर मैं आज प्रार्थना करके एक संदेश आपको विराम देना चाहता हूँ। केरल में एक बहुत ही महान परमेश्वर के दास, उनका, अ, कुछ ही दिन, कुछ ही महीनों पहले वो परमेश्वर की सन्निधि में विश्राम के लिए गए। एक बार वो प्रार्थना कर रहे थे, प्रार्थना कर रहे थे। उन्होंने पूरे भारतवर्ष में अनेक चर्चेस को प्लांट किया है, अनेक चर्चेस को प्लांट किया है। बहुत ही पर, सामर्थी परमेश्वर के दास है। वो प्रार्थना कर रहे थे और एक बार उन्होंने प्रार्थना कर रहे थे तो परमेश्वर ने बताया कि बेटा अपने पॉकेट में फिफ्टी थाउजेंड रुपीज जमा करो, क्योंकि सुबह एक व्यक्ति आएगा, तुम्हें उसको देना है, उसको चर्च बनाना है। और उस पास्टर का, उस वो जो आने वाले थे उनका भी नाम था आशारी उपदेशी, शायद आपने सुना होगा नाम, आशारी उपदेशी नाम के। और ये रात को प्रार्थना कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं और बार बार उनको यही आ रहा है। अगले दिन सुबह, ठीक सुबह पांच बजे उनके घर में दरवाजे पे खटखट आवाज आती है। दरवाजा खोल के देखा तो वही आशारी उपदेशी नामक पास्टर वहाँ खड़े हुए हैं। ये आशारी उपदेशी पास्टर बहुत ही स्ट्रिक्ट है, फालतू चीजें बात नहीं करते हैं, to the point, to the come, जाओ आओ, ऐसे टाइप के हैं। वो गए और सीधा बोला, परमेश्वर ने तुमसे बोला है पचास हजार रुपए देने के लिए, वो दो, मुझे जाना है। कुछ भी नहीं, अंदर गए, वो जो पचास हजार रुपए था लेकर आए, उनको दिया और वो चले गए। मेरे प्रियो, मैं जिस प्रकार शुरू में कहा, एक प्रार्थना करने वाले के लिए एक प्रार्थना करने वाले का हाथ परमेश्वर तैयार करता है। एक पौलुस के लिए जिस प्रकार परमेश्वर ने हनन्याह को तैयार किया, मेरे प्रियो आपके लिए आप जहाँ कहीं भी जाएँगे एक प्रार्थना करने वाले का हाथ परमेश्वर आपको तैयार करेगा। कारण क्या है? क्योंकि आप प्रार्थना करने वाले हैं। आप हो सकता है दूसरे जगह में जाए होंगे और आपको टेंशन होगा कि भैया मेरी मदद करने वाला कौन है। अगला प्रार्थना करने वाले व्यक्ति को परमेश्वर पहले ही आपको मदद करने के लिए तैयार करके रखा। आप सोच रहे होंगे कि मैं अब यहाँ से जा रहा हूँ, लेकिन अगला मेरा रोल, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए कौन है? तू प्रार्थना करने वाला है, तेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए एक अगला प्रार्थना करने वाले को परमेश्वर तैयार कर रहा है। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आइए कुछ देर अपनी आँखों को बंद करें और अपने आप को समर्पित करें कि प्रभु मैं प्रार्थना में और आगे बढ़ूं, एक प्रार्थना का वीर बनकर प्रभु जी तुझे प्रसन्न करने योग्य मेरी जिंदगी होने पाए, ये मैं प्रार्थना करने। आइए मैं चाहता हूं कि कुछ देर हम लोग सब अन्य भाषा में प्रार्थना करें, अन्य भाषा में प्रार्थना करें। वैधनबाउड बरंत शदुरबाउड खरम थिनी वैधेर खेलबाउड करम थिनी। आप जहाँ कहीं भी है अपनी जगहों पर अन्य भाषा में कुछ देर जो है ऊँची आवाज में आप प्रार्थना करिए, ऊँची आवाज में आप प्रार्थना करिए। वैधेर खे जबाउड करम थिनी शदुरबाउड करम थिनी। अगर आपको अन्य भाषा का वरदान नहीं हुआ प्राप्त है कोई बात नहीं, एटलीस्ट आज हालेलुया के शब्द, आज हालेलुया के शब्द करिए, प्रार्थना करिए, प्रभु मुझे आत्मा में प्रार्थना करना सिखाइए, प्रभु आत्मा में प्रार्थना करने के लिए पवित्र आत्मा का वो दान मुझे दीजिए। प्रभु मैं प्रार्थना करता हूँ पिता कि मुझे वो अन्य भाषा का वरदान। वाइतने बाउटा खरम थिनी जय दे रेखे जबाउडा कलम थिनी वाई दे रेखे जबाउडा बलम धरा खड़ू रबाउडा शब्दुरे स्थिरिखे वाई देने घेरा बाउडा शब्दुरा। मैं जैसे ही इस मीटिंग के लिए तैयार कर रहा था, मेरे अंदर बार बार ये बोझ बार बार आपको कहने के लिए इस प्रकार आ रहा था कि इस मीटिंग में जुड़े हुए कुछ ऐसे जवान हैं जो दूसरे देश से आए हैं, दूसरे मतलब जगह से। आप मुझे जब जहाँ से आप जब मुझे सुन रहे हैं, आप उस जगह के नहीं हैं, आप वहाँ ग- रहते नहीं हैं, लेकिन आप दूसरे देश व दूसरी जगह से, हो सकता है पढ़ाई के लिए हो या कुछ काम करने के लिए वहाँ पे आए हो, और आप कुछ मुश्किलों से जान रहे हो।
आप कुछ मुश्किलों से जा रहे हो। आज मुश्किलों से जाते वक्त मैं प्रार्थना, मैं इस प्रकार महसूस कर रहा हूँ कि आज रात प्रभु आपके लिए एक सहायता, भाई मनोज की जिंदगी में परमेश्वर आज एक सहायता बनकर उतरेगा। मैं आप में लोग, आप लोगों में से किसी को नहीं जानता, मैं आपका नाम भी नहीं जानता, लेकिन एक मनोज के लिए प्रार्थना करने के लिए जो मुश्किलों से होकर जा रहा है। वाइधे रेखे शबो डबारंथिनी बस दिने ख्याओ डबार लंधे सिखे डबाउड करमथिनी। मैं जानता हूँ आज रात भाई, आज रात प्रार्थना करिए, आज रात प्रार्थना करिए, आपके जीवन में प्रभु अद्भुत काम करेगा। उस मुश्किल से परमेश्वर आपको बाहर निकालेगा। आपके लिए एक मददगार, आपके लिए एक मददगार, आपके लिए एक मददगार होगा, रिलीज होगा, होगा, वो बनेगा, वो आएगा आपके पास। वाइद रखाओ डबारमथिनी जिखेरा। कुछ ऐसे जवानों के लिए प्रार्थना करने के लिए मेरे अंदर प्रेरणा हो रही है जो र-, रात को बुरे ख्यालात, बुरे सपनों में, बुरे सपना आते हैं, वो रात को जो है सो नहीं पाते हैं प्रॉपरली। एक हेडेक बार बार उनको जो है, एक इस तरफ, एक, एक राइट साइड में एक हेडेक रहकर बार बार उनको परेशान करने के लिए रात को सो नहीं पा रहे, ऐसे टाइप का एक हेडेक, माइग्रेन्स से तंग उलझने वाले जवानों के लिए मैं प्रार्थना कर रहा हूँ यीशु के नाम से। उस, उस सारे सरदर्द को, उस सारी बलहीनताओं को मैं यीशु के नाम से मैं हटता हूँ। आज से वे आजाद होने पाए, आज से वे आजाद होने पाए, आज से वे आजाद होने पाए। उनके, उनके, उनके ख्यालात में पिता आप, आप नियंत्रण ले लीजिए, हम प्रार्थना करते हैं। पवित्र आत्मा आप नियंत्रण ले लीजिए, पवित्र आत्मा आप नियंत्रण ले लीजिए, हम प्रार्थना करते हैं। वाइद रबाउड खरम थी शदूर रबाउड करम थे। प्रभु जी हम प्रार्थना करते हैं प्रभु जी उनके, उनके स्वप्न जो प्रभु जी अंधकार की ताकतें जो उनके स्वप्नों में आकर उनको को हावी लेने की कोशिश करती, यीशु के नाम से उसको हम डांटते हैं, हम रिलीज करते हैं, रिलीज करते हैं। प्रभु जी उनको आजाद करते हैं, उनको हम आजाद करते हैं। पिता हम प्रार्थना करते हैं पवित्र आत्मा का स्पर्श इन दिनों में प्रभु जी इस हफ्तों में लोगों की जिंदगी में, लोगों की जिंदगी में होने पाए, होने पाए, होने पाए, होने पाए, होने पाए, होने पाए, होने पाए। गाई था बाउड रम थी शब्दना। एक प्रार्थना के बोझ के साथ वे लोग आगे बढ़े नित्य प्रार्थना करने के लिए, एक आदर्श बनने के लिए। पिता आप उनको मदद करिएगा, सहायता करिएगा। Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. प्रभु जी आपने हमारी प्रार्थना को सुना और उत्तर दिया, इसके लिए धन्यवाद। सारी चीजों में आदर मान सम्मान हम आपको देते हैं। जुड़े हुए हर एक लोग को आशीष करिएगा यीशु मसीह के नाम से, आमीन, आमीन, आमीन। गॉड ब्लेस यू. प्रभु आप सभी को आशीष दे। मेरे लिए भी प्रार्थना करिएगा और मेरे परिवार के लिए प्रार्थना करिएगा। जो सेवकाई प्रभु ने सौंपी है उसमें भी आगे बढ़ने में प्रभु मदद करे। Thank you once again for inviting me. God bless you.
प्रेज द लॉर्ड। प्रभु का नाम का धन्यवाद हो कि प्रभु ने आज हमें आ, उनके दासों के मुख के द्वारा प्रभु ने हम सबको बातें किए हैं और प्रार्थनामय जीवन के लिए प्रभु हमको वचन दिए, इसलिए प्रभु को बहुत धन्यवाद परमेश्वर को देते हैं इस समय के लिए। तो परमेश्वर को विशेष ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବି ଏଇ ସମୟ ପାଇଁ ଯେ ପ୍ରଭୁ ଅନୁଗ୍ରହ କଲେ, ସାହାଯ୍ୟ କଲେ ଆଉ ତାଙ୍କ ଦାସଙ୍କ ମୁଖ ଦେଇ ଆମମାନଙ୍କୁ ପ୍ରତ୍ୟେକକୁ ସେ କଥା ହେଇଛନ୍ତି ବୋଲି ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି। ଆଉ ଶୁଣାଯାଇଥିବା ବାକ୍ୟକୁ ନେଇ ମଧ୍ୟ ଆମେ ସମସ୍ତେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିସାରିଛୁ। ଆସନ୍ତୁ ଏଇ ସମୟରେ ଆମମାନେ ସମସ୍ତେ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଶିଖେଇଥିବା ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା ଆଉ ଅ, ତାପରେ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ଦାସ ଆମମାନଙ୍କୁ ସେ ଶେଷ ଆଶୀର୍ବାଦ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବେ। और इस समय हम प्रभु के सिखाए हुए प्रार्थना करेंगे, उसके बाद प्रभु के दास जो है वो शेष बेनेडिक्शन, लास्ट बेनेडिक्शन प्रभु के दास हमारे बीच में देंगे। मैं अनुरोध करूंगा हमारे बीच में भाई निखिल है और वो प्रभु के सिखाए प्रार्थना में हम अगुवाई करेंगे, उसके बाद प्रभु के दास और बेनेडिक्शन प्रे करेंगे। भाई निखिल।
ହେ ଆମମାନଙ୍କ ସ୍ୱର୍ଗସ୍ଥ ପିତା, ତୁମ ନାମ ପବିତ୍ର ବୋଲି ମାନ୍ୟ ହଉ, ତୁମ ରାଜ୍ୟ ଆସୁ, ଯେପରି ସ୍ୱର୍ଗ ସେହିପରି ପୃଥିବୀରେ ତୁମ ଇଚ୍ଛା ସଫଳ ହଉ। ଆଜି ଆମମାନଙ୍କ ପ୍ରୟୋଜନ ଆହାର ଦିଅ। ଆମମାନେ ଯେପରି ଆପଣା ଆପଣା ଅପରାଧୀଙ୍କୁ କ୍ଷମା କରିଅଛୁ, ସେପରି ଆମମାନଙ୍କର ଅପରାଧ ସବୁ କ୍ଷମା କର। ପରୀକ୍ଷାରେ ଆମମାନଙ୍କୁ ଆଣ ନାହିଁ, ମାତ୍ର ମନ୍ଦରୁ ରକ୍ଷା କର। ଯେଣୁ ରାଜ୍ୟ, ପରାକ୍ରମ, ଗୌରବ ଯୁଗେ ଯୁଗେ ତୁମର ହଉ। ଆମେନ୍।
आमीन। इस समय प्रभु के दास है और बेनेडिक्शन प्रेयर करेंगे प्रभु के दास है।
आइए हम आखिरी प्रार्थना करके इस सेशन को हम यहाँ पे विराम दें। प्रभु जी, एक और बार आपकी सन्निधि में आते हैं, कृपा में आप हमें चलाइएगा और हमें आगे बढ़ने में मदद करिएगा। अब पिता का प्रेम, पुत्र प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह, पवित्र आत्मा की सहभागिता आपसे लेकर प्रभु यीशु मसीह के दोबारा आगमन तक सदैव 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 रहने पाए। आमीन आमीन आमीन। गॉड ब्लेस यू. प्रभु आप सभी को आशीष दे। God bless you.
ଏ ସମୟରେ ସିଷ୍ଟର ଅମୃତା ଅଛନ୍ତି, ସେ ଆଗକୁ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରିବେ।
ସମସ୍ତଙ୍କୁ ପ୍ରେଜ ଲର୍ଡ। ଭଏସ କ୍ଲିୟର ଅଛି ଭାଇ?
ଠିକ ଅଛି।
ପ୍ରଭୁଙ୍କର ଗୌରବ ହେଉ। ଆଉ ଏହି ସୁନ୍ଦର ସମୟରେ ତାଙ୍କରି ସାନ୍ନିଧ୍ୟ ମଧ୍ୟକୁ ଆସି ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ଗୌରବ କରିବା ପାଇଁ, ସ୍ତୁତି କରିବା ପାଇଁ, ପୁଣି ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟରୁ କିଛି ଶିଖିବା ପାଇଁ ପ୍ରଭୁ ଆମମାନଙ୍କୁ ସାହାଯ୍ୟ କଲେ, ଅନଲାଇନ ମାଧ୍ୟମରେ ଜଡ଼ିତ କରି ଏକତ୍ରିତ କଲେ, ସେଥିପାଇଁ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ଗୌରବ ହେଉ। ଆଉ ଏଇ ସଭା ନିମନ୍ତେ, ଆଜିର ସଭା ନିମନ୍ତେ ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ମୁଁ ବିଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ ଦିଏ। ଆରମ୍ଭ ଠାରୁ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସେ ଆମମାନଙ୍କୁ କଢାଇ ନେଇ ଆସିଥିଲେ, ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଦିଏ। ଆଉ ଅତି ସୁନ୍ଦର ବାକ୍ୟ ଦ୍ଵାରା ସେ ଆଜି ଆମମାନଙ୍କୁ ଶିକ୍ଷା ଦେଇଅଛନ୍ତି, ସେଥିପାଇଁ ମଧ୍ୟ ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ମୁଁ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଦିଏ।
और इस समय में धन्यवाद देना चाहूंगी आ, पास्टर Jobey George सर को, और आ, उन्होंने हमें परमेश्वर के वचन के द्वारा बहुत अच्छी शिक्षा दी है और बहुत मात्रा से हमें उत्साहित किए, इसलिए परमेश्वर दा-, दास को मैं बहुत धन्यवाद करना चाहूंगी। और thank you, thank you so much sir for the word of God that you have shared with us today. And, uh, we, our team, Youths of El Shaddai, are very, uh, sincerely thankful and grateful to you for your valuable presence in our fellowship, sir. And we will pray for your family and for you and for your ministry. And, uh, may God, uh, use you more than more for His kingdom and for your, uh, for His glory. Thank you so much, sir. Thank you so much. ଆଉ ଏ ସମୟରେ ମୁଁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବାକୁ ଚାହିଁବି ଆମମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ସିଷ୍ଟର ନାଓମି ଆଉ ଦାମନଯୋଡ଼ିରୁ ସେମାନଙ୍କୁ ଆଜିର ଆରାଧନାର ସେବାରେ କଢାଇ ନେଇଥିଲେ। ଆଉ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ସାର୍, ଧନ୍ୟବାଦ ସିଷ୍ଟର। ଆଉ ପ୍ରଭୁ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ ଆଉ ଅନେକ ଜାଗାରେ ଆପଣଙ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରନ୍ତୁ। Thank you so much. ଆଉ ଏ ସମୟରେ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବାକୁ ଚାହିଁବି ଉପସ୍ଥିତ ଥିବା ପ୍ରତ୍ୟେକ ବାଳକ ଆଜ୍ଞା ମାନଙ୍କୁ, ସମସ୍ତ ବଡ ଭାଇ ମାନଙ୍କୁ, ବଡ ଦିଦି ମାନଙ୍କୁ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଦିଏ। ଆପଣମାନେ ଉପସ୍ଥିତ ହୋଇ ଆଉ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ବାକ୍ୟ ଶୁଣିଲେ, ସେଥିପାଇଁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଦିଏ। ପ୍ରଭୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପ୍ରତ୍ୟେକଙ୍କୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ। ଆଉ କିଛି ସୂଚନା ରହିଅଛି, ଆଉ ପ୍ରତ୍ୟେକ, ଅ, ବୁଧବାର, ଅ, ସନ୍ଧ୍ୟା ସାତଟା ସମୟରେ ଆମମାନଙ୍କର ୟୁଥ୍ ଅଫ ଏଲସେଡାଇ ଟିମ୍ ତରଫରୁ ସିଷ୍ଟର ମାନଙ୍କ ପାଇଁ, ସ୍ତ୍ରୀ ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ସଭା ରଖାଯାଇଛି, ଯାହାକି ପ୍ରତ୍ୟେକ ବୁଧବାର ସାତ ଘଣ୍ଟା ସମୟରେ ହୋଇଥାଏ। ଏଇ ସେମ୍ ଲିଙ୍କ, ସେମ୍ ଯୋଉ ଆଇଡି ଆଉ ପାସୱାର୍ଡରେ। ଦେନ୍ ଆଉ ଗୋଟେ ସୂଚନା, ଆଉ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଶନିବାର ଦିନ ୟୁଥ୍ ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ବିଶେଷ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ୟୁଥ୍ ଅଫ ଏଲସେଡାଇ ଟିମ୍ରୁ ହୁଏ, ଯାହାକି ପ୍ରତ୍ୟେକ ଶନିବାର ସନ୍ଧ୍ୟା ସାତଟା ସମୟରେ ହୋଇଥାଏ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ, ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଆସନ୍ତୁ, ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ବି ଜଣାନ୍ତୁ ଆଉ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କୁ ଗୌରବ ଦିଅନ୍ତୁ। ପ୍ରତ୍ୟେକଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଦିଏ। ପ୍ରତ୍ୟେକଙ୍କୁ ପ୍ରେଜ ଲର୍ଡ। Thank you.
ଓକେ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ପ୍ରେଜ ଲର୍ଡ। ଆଉ ନିଜେ ନିଜେ ଆମେ ଲିଭ୍ ହେଇପାରିବା। ଧନ୍ୟବାଦ।